जेहन मेने प्रेदा साथ चो मैं राहूल राज तो आज हम बात करने वाले इंडियन आर्मी के बारे में जिसमें अगर आप 12 पास हैं नर्सिंग की भरती आच चुकी है तो अगर आप 12 पास हैं तो इस फारम को अपलाई कर सकते हैं और इसमें आपका सिंपली स्लेक्शन हो सकता है इसी के रिगाइडिंग में बात करेंगे आपको ये वीडियो लाने में हमको लेट थोड़ा हो चुका है लेकिन अभी भी आपके पास समय है आप इसे अपलाई जर जरूर करिए चलिए वीडियो को चलते हैं साथी आप से एक रिक्वेस्ट है कि अगर भारतिये हैं तो सबसे पहले आपको मैं नोटिफिकेशन देखा दो ये नोटिस जारी कर दिया है इंडिन आर्मी हैं अपने सारे टेल्स क्यूर हम इसी की रिकाइडिंग में बात टियेशन कर देता हूं वहां से यह दूलोड कर सकते हैं वरना आपको में हपी टेलीगराम ग्रूप से भी कर सकते हैं अगर जहां को सबसे पहले आपको बता दो यह इंडियन आर्मी कंतरगत है इंडियन आर्मी नर्सिंग ओफिसियर आफिसर कवड़ी ठीक है यह आपने सिंपली आपको 220 पोस्टों पड़ी आपकी भर्ती होने वाले है 11 मई से चलने वाला है 31 मई तक आपको यह फोरम फिल होने वाला है जोब लोकेशन और इन्या जोब होगा यानि आपको सेलेक्शन हो जाता है अगर इसमें जॉब हो जाता है आपका भारत के किसी भी राजियों में आपका पोस्टिंग हो सकता है यह नहीं कि अगर आप बिहार जर्कंड यूपी दिली महराश्ट से हैं तो आप इक राजियों में होगा ऐसा कुछ नहीं यह आपका All Over India इसकी आपका पोस्टिंग होते र 12 माई को से शुरू हो जाएगा 31 में तक लास्टेट है और इसकी रैली की जो डेट रखा गये वह आपको तीन जून से लेकर 12 जून तक ही आपका रैली चलने वाला है जिसमें आप एटेंब कर सकते हैं आई आगे क्यों चलते हैं कोई भी डिक्कत हो इसमें तो कॉमेंट ज पेमेंट चार्ज लगने वाला है ठीक है के पेमेंट मूड ऊनलाइन मूड कर सकता हैं U PI कर सकते हैं नेट चार्ण कि किके क्रेडित काड वाला आप तहले किसी परकार्ण को आपको कर लिया जाएगा एज लिमिट की बात कर ले एज लिमिट तो एज अगर आपका एक अक्टूबर 1999 से सुरू होना चाहिए ठीके वहां से और 30 सितमबर 2007 इसके दोनों के बीच में अगर डेट अब वर्थ आपका आ रहा है तो आप इसे फोरम को अपलाई कर सकते हैं यह बात आपको ध्याना करें कितना है एक अक्टूबर 1999 से 30 सितमबर 2007 के बीच आपका डेट वर्थ आना चाहिए अगर नहीं आ रहा है तो आप इसे अपलाई नहीं कर शकती हैं आगे क्यों चलते हैं अब बात कर ले इसमें किसमें किस अगर आपका 50 पर्षटन मांक्त नहीं नहीं है तो आप प्रॉबलम में आ सकती है आपका पोर्म अगर आपने नमबर पर हगे है तो स्कुलिफाई हो जाएगा इसलिए आपको सबसे पहले बात बता दू कम से कम आपको 50% मार्क होना अनिवार्ज है अब बात करते हैं आपको इसकी भैकेंसर डिटरेस में मैंने आपको अल्डेडी बता जिया है कि टोटल आपको 220 पोस्ट रहने वाले हैं आपका सबसे पहले इसमें क्या-क्या से स्लेक्शन प्रोसेस रखा गया इसके डिगाइडिंग बात कर ले तो सबसे पहले आपको जो और ओं-लाइन चेस्ट होगा वह आपका स्पीडर वेशिट टेस्ट होने वाले हैं आपका ओं-ली नीक्जाम होगा फो-ρό SMCQ होंगी कोंचन Princi you यानि आपको क tablespoon रहेंगे चार option रहेंगे उसमत्स से एक सही रहने वाला और तिन गलत रहने वाला ठीकर यह बात आको ध्यान रखना होगा तीके फिजक्स के बात करलें P F D भी फिट आपको देना होगा और PMT भी आपको देना होगा फिर आपका डॉक्मेंश भी फाई होगा फिर आपका मेर्टबी होगा ठीक है उसके बाद कि इंट्रवी होगा मेर्ट बनेगा उसके बाद आपका फाईनल स्टेक्शन हो जाएगा वह भी नोडिफिकेशन के मैं आपको details देच चुक हैं वहां भी आप देख सकते हैं इसके बाद भी डाउट हो तो comment जरूर करिए doubt को हम clear करने वाले हैं आगे चलते हैं अब देख कैसे apply करना है तो simply आपको Indian Army को join Indian Army पर जाकर आपको वहां select करना है और वहां उस page को on करना है किसको AFMS को और वहां से open करका आप इसे forum को fill कर सकती हैं तो यह details मैं आपको दिखला दिया और मैंने आपको क्या का documents जोरूर पर देख यह भी बता दू तेन्थ का आपको certificate हो है 12 का भी certificate हो चाहिए और कितना आपके पास higher certificate location उसका भी आपको लगाना होगा चलिए आगे बात करते हैं मैं वहां भी आपको साइड़ दिखा चुका हूँ फिर मैं आपको यहां notification भी दिखा दू यहां एक और चीजह हम दिखा रहा है अब बात कर लेकर तो कोस्टेण आपको जो इंगें क्या बोलते हैं और जो आपको निगेटीब मार्किंग कटने वाला है यह बात आपको धियान रखना होगा जो निगेटी मार्किंग बहुत ही माइन रखता है लगफ़क मैंने आपको साइड रेस क्लियर कर दिया है इसके बाद विकिंग है अकर डाउट हो तो कॉमेंट सेक्किन जूरू कमेंट करें जब तक लिए जाहें दोस्तों बंदे मातरा हम